36 गड के राजधानी में फरजी रेलवे अधिकारी बनकर रेलवे में नोकरी लगाने का जहासा देकर बेरोजगारों से ठगी करने वाले उत्तर परदेश के अखिलेश यादव को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है आरोपी ने कबीर नगर हिरापूर एवं आसपास रहने वाले बेरोजगारों को रेलवे में विभिन पदो पर नोकरी लगाने के नाम पर 50 लाग से अधिक कि ठगी कर चुका है आरोपी अखिलेश यादव को कबीर नगर पुलिस ने हिरापूर से गिरफ्तार किया है उसके पास से कार और बुलेट वी जप्त की है पुलिस के मताबिक आरोपी अखिलेश यादव मूलत है उत्तर परदेश का रहने वाला है पिछले चेह महिने से वो हीरापूर इलाके में रहकर बेरोजगारों से रेलवे में नोकरी लगाने के नाम पर ठगी कर रहा था करीब साथ से आठ लोगों से उसने अब पचास लाकी ठगी की है इसके समन में यह जानकारी भी मिली है कि इसने गुजरात में भी कुछ लोगों को नोकरी लगाने का जहासा देकर ठगी की है अपना अलग-अलग कार्ड बनवा कर बांटता था उसके पास से भारत सरकार की गाड़ी लिखी कार, रेलवे का बुलेट और कार्ड, लैप्टॉप वर्डी, सील समेट कई समान जप्त किये गई है आरोपी के इस पास से 20 नग रेलवे बोर्ड का फरजी सील, 20 HEM, 100 विजिटिंग कार्ड, वेस्टरन और साउथ रेलवे का कार्ड मिला है, जिसे यह खुद बनवाया ज़त था यह अपने आपको रेलवे में टीकी के पत पर बताता था, कहता था कि मेरे पीता मुंबई आईजी हैं और किसी दूसरे का इंटरनेट से फोटो डाउनलोड कर उसी अपने पीता बताकर प्यार्थियों को दिखाता था आरोपी ने गुजरात में एक गुपता परिवार से भी नोकरी लगाने के नाम पर पांच लाग की ठगी की थी आरोपी अखिलेश यादव ने अपना गुनाह कबूल करते हुए कहा कि मुझसे गलती हो गई और मैं इस ठगी के वेपार में आ गया हिरापुर में 8-9 लोगों के साथ ठगी और गुजरात में एक वेक्ति के साथ ठगी सभी लोगों से धाई-धाई लाख रुपे लिए पिछले डेट साल से यहां काम कर रहा हुँ गुजरात से ठगी करने के बाद रायपूर आकर हिरापुर में रहता था पहले रेलवे में टीटी के पत पर फिर प्रमोशन होकर कॉरबार चला गया और वहां कोईला लोडिंग होता है उसका इंचार्ज बताता था ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद